है आपका हमारे चैनल Naval IT Studio में। तो दोस्तों आज की क्लास को हम फिर स्टार्ट करते हैं। दोस्तों इस समय जो है कि तो दशहरा का जो प्रोग्राम है इसको तो थोड़ा सा शोरगुल या हो सकता है कि आपको थोड़ा नॉइज़ सुनाई पड़े। तो इस समय जो है कि थोड़ा सा दशहरा का जो भी चल रहा है तो इसमें प्रोग्राम में तो आसपास जो भी चीज़ें चल रही हैं तो इससे थोड़ी सी नॉइज़ और आवाज़ इसमें शामिल हो सकता है। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं हम। फर्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसको कंपाइलर ऑब्जेक्ट कोड में परिवर्तित करता है ताकि वह एग्जीक्यूट हो सके? यानी इनमें से कौन सा है जिसको कंपाइलर ऑब्जेक्ट कोड में परिवर्तित करता है जिससे कि वह कार्य कर सके? हाई लेवल लैंग्वेज को, लो लेवल लैंग्वेज को, असेंबली लैंग्वेज को या फिर लो नेचुरल लैंग्वेज को। जो कंपाइलर है, कंपाइलर आपका हाई लेवल लैंग्वेज को, कंपाइलर हाई लेवल लैंग्वेज को ऑब्जेक्ट कोड में परिवर्तित करता है जिससे कि वह एग्जीक्यूट हो सके। क्वेश्चन नंबर वन का ए नंबर ऑप्शन आपका करेक्ट है। फिर है क्वेश्चन नंबर टू, निम्न में से कौन डिजिटल भुगतान प्रणाली में शामिल नहीं है? कौन सा इनमें से ऐसा है जो कि डिजिटल भुगतान या डिजिटल पेमेंट की सुविधा नहीं है? आपको बताना है net banking, mobile wallet, cheque payment या फिर इनमें से कोई नहीं, या फिर इनमें से कोई नहीं। करेक्ट आंसर क्या होगा इसके लिए कि इनमें से कौन डिजिटल पेमेंट सिस्टम नहीं है? तो नेट बैंकिंग, तो नेट बैंकिंग तो आपका डिजिटल ही होता है, ऑनलाइन मोबाइल वैलेट भी आपका डिजिटल होता है, लेकिन चेक पेमेंट जो है कि आपका डिजिटल भुगतान प्रणाली के अंतर्गत नहीं आता है। तो क्वेश्चन नंबर टू का सी नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा, चेक पेमेंट। फिर है question number third, hexadecimal number system में निम्न में से किसका प्रयोग होता है? हेक्साडेसिमल नंबर सिस्टम में निम्न में से कौन सा प्रयोग होता है? जीरो से सेवन, जीरो से नाइन, सी नंबर ऑप्शन जीरो से नाइन और ए से एफ और डी नंबर ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो हेक्साडेसिमल नंबर सिस्टम में इनमें से किसका प्रयोग होता है? तो हेक्साडेसिमल यानी हेक्सा यानी छः और डेसिमल यानी दस, यानी सोलह अंकों का होता है। तो जीरो से नौ और ए से एफ, यानी जो करेक्ट आंसर होगा क्या हो जाएगा? C, zero, zero to nine and A to F. Okay, यानी कुल करेक्टर कितने होते हैं? सिक्सटीन। कौन कौन? तो zero one two three four five six seven eight nine, इसके बाद नाइन के बाद आपका A B C D E F, इस तरह से कुल आपके सिक्सटीन डिजिट्स आपके होते हैं हेक्साडेसिमल नंबर सिस्टम में। फिर हम आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर पे, वन एम बी किसके बराबर है? वन एम बी जो है वो किसके बराबर है? फाइव हंड्रेड जी बी यानी पाँच सौ जी बी के, एक हज़ार चौबीस बाइट, एक हज़ार के बी या फिर एक हज़ार चौबीस के बी। तो जो एक एम बी, एम बी क्या होता है? मेगाबाइट। तो मेगाबाइट किसके बराबर होता है? पाँच सौ जी बी के, एक हज़ार चौबीस बाइट के, एक हज़ार किलोबाइट के या फिर एक हज़ार चौबीस किलोबाइट के।
तो जो आपका वन एम बी होता है, वन एम बी किसके बराबर होता है आपका एक हज़ार चौबीस किलो बाइट के। तो क्वेश्चन नंबर फोर का डी नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा, एक हज़ार चौबीस के बी के बराबर होता है आपका वन एम बी। फिर है question number five, Internet Explorer किसका प्रकार है? बताएं आप लोग, इंटरनेट एक्सप्लोरर किसका प्रकार है? ऑपरेटिंग सिस्टम का, कंपाइलर का, आईपी एड्रेस का या फिर ब्राउजर का। तो जो आपका इंटरनेट एक्सप्लोरर है किसका प्रकार है आपका इंटरनेट एक्सप्लोरर? तो ये आपका प्रकार है ब्राउजर का। इंटरनेट एक्सप्लोरर क्या होते हैं? ब्राउजर होता है। और ब्राउजर क्या होते हैं? तो ब्राउजर वेब प्रोग्राम होते हैं जो कि इंटरनेट पर उपलब्ध संसाधनों का, जो भी इंटरनेट पर चीज़ें होती हैं उनका मल्टीमीडिया इंटरफेस उपलब्ध कराते हैं, वही आपके ब्राउजर कहलाते हैं। जैसे कि आपका इंटरनेट एक्सप्लोरर है, क्रोम है, मोजिला फायरफॉक्स है, सफारी है, नेक्सस है, ऐसे आपके बहुत सारे ब्राउज़र मौजूद हैं जो कि आपके यूज़ किए जाते हैं इंटरनेट पर। और फिर हम बढ़ते हैं फिर इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर सिक्स, सबसे कॉमन पॉइंट करने वाली इनपुट डिवाइस कौन सी है? पॉइंटिंग डिवाइस कौन सी है? आपको बताना है सबसे कॉमन पॉइंटिंग डिवाइस कौन सी है जो कि इनपुट डिवाइस के रूप में इस्तेमाल की जाती है। Track ball, touch pad, touch screen या फिर माउस। तो सबसे कॉमन पॉइंट करने वाली इनपुट डिवाइस कौन सी होगी? माउस होगी। माउस जो है कि एक प्रकार का पॉइंटिंग डिवाइस है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का डी नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा, माउस। ओके, फिर हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन, मोबाइल की तुलना में डेस्कटॉप पर कौन सा सोशल मीडिया अधिक है? मोबाइल की तुलना में डेस्कटॉप पर कौन सा सोशल मीडिया अधिक है? Facebook, ट्विटर, इंस्टाग्राम या फिर इनमें से कोई नहीं। तो मोबाइल की तुलना में डेस्कटॉप पर कौन सा सोशल मीडिया अधिक है? तो आपका होगा इंस्टाग्राम। इंस्टाग्राम जो है आपका मोबाइल की तुलना में डेस्कटॉप पर ये जो है कि सोशल मीडिया अधिक यूज होता है। फिर है question number eight, I I O T का पूर्ण रूप क्या है? आई आई ओ टी का पूर्ण रूप क्या होता है? Industrial internet of things, intranet of things, internet of things या फिर इनमें से कोई नहीं। तो आई आई ओ टी का फुल फॉर्म क्या है? तो आई आई ओ टी क्या होता है आपका? Industrial internet of things. Question number eight का ए नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा, इंडस्ट्रियल इंटरनेट ऑफ थिंग्स। फिर है क्वेश्चन नंबर नाइन, एक्सेल में कौन उपयोगकर्ताओं की वर्कबुकों की प्रतियों को एक साथ लाने की अनुमति देता है जिस पर अन्य उपयोगकर्ताओं ने स्वतंत्र रूप से कार्य किया है? एक्सेल में कौन उपयोगकर्ता को वर्कबुकों की प्रतियों को, यानी कि अगर एक्सेल है, एक्सेल में जो भी यूजर आपने वर्कबुक बनाए हुए हैं उनको एक साथ लाने की अनुमति, एक में जोड़ने की, एक में मिलाने की अनुमति कौन देता है? जो कि अलग-अलग यूजर अगर आपके अलग अलग यूजर ने अलग अलग कार्य किया है, उनको जो है एक साथ एक वर्कबुक में जोड़ने की अनुमति कौन देता है? कॉपी, मर्ज, पेस्ट या फिर कंपाइल। तो इसमें से करेक्ट आंसर होगा आपका मर्ज। मर्ज जो है कि उनको एक साथ जोड़ने की अनुमति देता है। क्वेश्चन नंबर नाइन का B number option merge option आपका करेक्ट होगा। ठीक है, मर्ज जो है कि आपका एक साथ जोड़ने की अनुमति देता है। फिर है क्वेश्चन नंबर टेन, प्राप्तकर्ता की ओर वास्तविक डिलीवरी से पहले डेटा ट्रांसपोर्ट लेयर पर मर्ज होता है। जब हम डेटा को सेंड करते हैं जो ओ एस I layer में जो है उसमें क्या होता है कि वास्तविक डिलीवरी से पहले जो डेटा होता है वो ट्रांसपोर्ट लेयर पर मर्ज होता है, क्योंकि जो है उससे पहले डेटा जो है कि आपका सेगमेंट्स में आपका बांटा जा चुका होता है छोटे छोटे, ताकि डेटा करप्ट ना हो। और उसके बाद जो ट्रांसपोर्ट लेयर पर मर्ज होता है डेटा, तो उस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? ब्लॉकिंग कहते हैं, सेगमेंटेशन कहते हैं, पैकिंग कहते हैं या फिर रीअसेंबली कहते हैं। तो उसे हम कहते हैं सेगमेंटेशन। क्वेश्चन नंबर टेन का बी नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा, सेगमेंटेशन ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। फिर हम बढ़ते हैं क्वेश्चन, सॉरी, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो है कि सेगमेंटेशन क्या होता है, सेगमेंटेशन क्या होता है कि छोटे छोटे टुकड़ों में बांटने को बोलते हैं। लेकिन यहाँ पे क्या कह रहा है कि मर्ज होना, तो मर्ज होना आपका पैकिंग होता है। अगर मर्ज होने की बात हो तो क्या होगा, पैकिंग होगा। ठीक है, टेन का सी नंबर ऑप्शन आपका करेक्ट होगा, बी नहीं। बी क्या होता है कि आपका अलग अलग छोटे छोटे सेगमेंट में बांटना आपका सेगमेंटेशन होता है, लेकिन पैकिंग जो होता है आपका मर्ज होना होता है। ठीक है, फिर है question number eleven, C R T का पूर्ण रूप क्या है? सी आर टी का पूर्ण रूप क्या होता है? Cathodic ray tube, cathode ray tube, cathode ray tube या फिर क्लोज रे ट्यूब। तो सी आर टी होता है आपका cathode ray tube. Question number eleven का बी नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा, कैथोड रे ट्यूब होता है। सी आर टी क्या होता है? Cathode ray tube. Okay, C R T आपका मॉनिटर का प्रकार होता है। मॉनिटर मुख्यतः जो है कौन कौन से होते हैं? C R T, L C D, L E D और T F T. L C D होता है आपका liquid crystal display, L E D होता है लाइट इमिटिंग डायोड, और क्या बचा T F T thin film transistor होता है। ठीक है, तो मुख्य रूप से मॉनिटर आपके चार प्रकार के होते हैं। फिर क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, बी I T bit का पूर्ण रूप क्या है? बी I T bit का पूर्ण रूप क्या है? Binary information term, binary digit, binary tree या फिर बाइवेरिएट थ्योरी या फिर बाइवेरिएट थ्योरी। तो बी I T का फुल फॉर्म क्या होगा, बिट का फुल फॉर्म क्या होगा? तो बिट का फुल फॉर्म क्या होता है? बाइनरी डिजिट होता है। क्या होता है? Binary digit. और बाइनरी डिजिट में क्या होता है? जीरो और वन। बाइनरी डिजिट कौन कौन से होते हैं? बाइनरी डिजिट, तो बाइनरी डिजिट जो है आपके जीरो और वन होते हैं, द्विआधारी। बाइनरी डिजिट को हम द्विआधारी भी कहते हैं, मशीनी लैंग्वेज भी कहते हैं। ठीक है, जीरो और वन। फिर है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, इंटरनेट किस प्रकार का नेटवर्क है? इंटरनेट किस प्रकार का नेटवर्क है? Organisation network, private network, public network या फिर आईएसपी नेटवर्क। इंटरनेट किस प्रकार का नेटवर्क है बताना है आपको।
कि ऑर्गेनाइजेशन नेटवर्क है, प्राइवेट नेटवर्क है, पब्लिक नेटवर्क है या फिर आईएसपी नेटवर्क है। तो जो आपका इंटरनेट है, इंटरनेट क्या आपका पब्लिक नेटवर्क है, इसको कोई भी यूज कर सकता है। इंटरनेट आपका पब्लिक नेटवर्क है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन का जो सी नंबर ऑप्शन है पब्लिक नेटवर्क, ये ऑप्शन आपका करेक्ट होगा, पब्लिक नेटवर्क है, इंटरनेट एक पब्लिक नेटवर्क होगा। फिर है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, फोर्टीन क्या है कि विश्व का प्रथम इलेक्ट्रॉनिक Computer कौन सा था? विश्व का प्रथम इलेक्ट्रॉनिक Computer कौन सा था? यूनिवैक, एडवैक, एनिएक या फिर उपर्युक्त सभी, या फिर उपर्युक्त सभी। विश्व का प्रथम इलेक्ट्रॉनिक Computer कौन सा था? यूनिवैक, एडवैक, एनिएक या फिर ऑल ऑफ द ऑप्शंस. तो इसमें से जो है कि प्रथम इलेक्ट्रॉनिक Computer कौन सा था? तो एनिएक था। कौन था? एनिएक। और एनिएक को किसने बनाया था? जे प्रेस्पर एकर्ट और जॉन मोस्ली ने बनाया था। जे प्रेस्पर एकर्ट और जॉन मोस्ली ने इसे लॉन्च किया था। और जो एनिएक था, एनिएक जो है कि आपका पचास फीट लंबा, तीस टन वजन का Computer था। और जो एनिएक था इसमें वैक्यूम ट्यूब्स का इस्तेमाल किया गया था, भारी मात्रा में वैक्यूम ट्यूब्स का इस्तेमाल किया गया था। और ये जो है कि एनिएक Computer को चलाने के लिए एक सौ पचास किलोवाट विद्युत की आवश्यकता पड़ती थी। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का सी नंबर ऑप्शन करेक्ट है एनिएक। एनिएक जो है कि पहला इलेक्ट्रॉनिक Computer था। फिर है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, हार्ड डिस्क दोनों तरफ ऊपर किससे कोटेड होता है? जो हार्ड डिस्क होता है, हार्ड डिस्क दोनों तरफ से ऊपर से किससे कोटेड होता है? Magnetic metallic oxide, optical metallic oxide, carbon layer या फिर उपर्युक्त सभी। करेक्ट आंसर क्या होगा इसके लिए कि जो आपका हार्ड डिस्क है, हार्ड डिस्क दोनों तरफ ऊपर किससे कोटेड होता है? तो करेक्ट आंसर क्या होगा इसके लिए? तो मैग्नेटिक मेटालिक ऑक्साइड। क्या होता है? मैग्नेटिक मेटालिक ऑक्साइड के द्वारा कोटेड होता है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का जो ए नंबर ऑप्शन है करेक्ट होगा, मैग्नेटिक मेटालिक ऑक्साइड। फिर है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, डेटा या सूचनाएँ जो Computer को चलाने के लिए प्रयोग होते हैं वे क्या कहलाएंगे? डेटा या सूचनाएं जो Computer को चलाने के लिए उपयोग होते हैं वे क्या कहलाएंगे? सॉफ्टवेयर, हार्डवेयर, पेरिफेरल या फिर सीपीयू, या फिर सीपीयू। करेक्ट आंसर क्या होगा आपका कि डेटा और सूचना जो कि Computer को चलाने के लिए प्रयोग होते हैं वे क्या कहलाते हैं? सॉफ्टवेयर कहलाते हैं, हार्डवेयर कहलाते हैं, पेरिफेरल कहलाते हैं या फिर सीपीयू कहलाते हैं। तो क्या कहते हैं उनको? सॉफ्टवेयर कहते हैं, जो कि आपके Computer को चलाने के लिए प्रयोग होते हैं क्या कहलाते हैं? सॉफ्टवेयर कहलाते हैं। और सॉफ्टवेयर के लिए डेफिनेशन और भी होता है कि सॉफ्टवेयर क्या होता है? सॉफ्टवेयर Computer के वह भाग होते हैं जिसे हम स्पर्श नहीं कर सकते, या फिर आप कह सकते हैं कि जो भी Computer में प्रोग्राम चल रहे होते हैं वे सभी सॉफ्टवेयर होते हैं, या फिर आप कह सकते हैं कि प्रोग्रामिंग भाषा में लिखे गए निर्देशों के समूह जो Computer यूजर और Computer हार्डवेयर के मध्य समन्वय स्थापित करते हैं ताकि वे आपस में संवाद कर सकें, उन्हें हम सॉफ्टवेयर कहते हैं। ओके, फिर हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पे। निम्न में से कौन सी लैन कॉन्फ़िगरेशन में सभी नोड्स एक संचार लाइन साझा साझा करते हैं जो दोनों दिशाओं में संदेश रखता है? यानी कि इनमें से किस लैन की टोपोलॉजी में, इनमें से किस लैन की टोपोलॉजी में जो भी सभी नोड्स होते हैं एक संचार लाइन को साझा करते हैं और जो संचार होता है वो दोनों दिशाओं में होता है। तो bus topology, ring topology, star topology या फिर इनमें से कोई नहीं, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इनमें से कौन सी लाइन कॉन्फ़िगरेशन होगी? बस, रिंग, स्टार या फिर इनमें से कोई नहीं। तो उसके लिए आपका होता है बस टोपोलॉजी। बस टोपोलॉजी क्या होता है? एक मेन जो है कि लाइन होता है जिस बैकबोन जिसे बोलते हैं इसमें, और वो जो है एक संचार लाइन सभी साझा करते हैं, सभी नोड साझा करते हैं, और इनमें जो डेटा का कम्युनिकेशन होता है वो दोनों दिशाओं में होता है। सेवनटीन का ए नंबर ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। फिर है क्वेश्चन नंबर एटीन, जो कि है कॉपी की शॉर्ट की क्या है? कॉपी के लिए क्या शॉर्ट की यूज होती है? Shift C, alt C, control C या फिर इनमें से कोई नहीं। अगर आपको क्या करना है, फाइल को कॉपी करना है, किसी चीज़ को कॉपी करना है, तो कॉपी के लिए कौन सी शॉर्टकट की यूज करेंगे? शिफ्ट सी का, ऑल्ट सी का, कंट्रोल सी का या फिर इनमें से किसी का नहीं। तो कॉपी के लिए आपका होता है कंट्रोल सी, कंट्रोल सी के द्वारा आप कॉपी कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर एटीन का सी नंबर ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। फिर है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, दो प्रकार की मेन मेमोरी कौन सी है? मेमो, मेन मेमोरी बताना है आपको कि दो प्रकार की मेन मेमोरी कौन सी है। Primary and secondary, random and sequential, रो, रोम एंड रैम या फिर उपर्युक्त सभी, या फिर उपर्युक्त सभी। करेक्ट आंसर क्या होगा इसके लिए? तो दो प्रकार की मेन मेमोरी होती है, वो क्या होती है? रोम एंड रैम। रैम और रोम जो है कि आपके प्राइमरी मेमोरी होते हैं, मेन मेमोरी होते हैं। तो क्वेश्चन नंबर नाइनटीन का सी नंबर ऑप्शन करेक्ट है, रोम एंड रैम। फिर हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, सेल के सामग्री को सेंटर में अलाइन करने के लिए क्या करते हैं? बताना है आपको कि जो सेल का कंटेंट होता है, सेल का जो भी सामग्री होता है उसको सेंटर में अलाइन करना होता है, तो उसके लिए क्या करते हैं? फॉर्मेटिंग टूल बार से सेंटर बटन को दबाएंगे या फिर कंट्रोल एफ दबाएंगे या कंट्रोल डी दबाएंगे या फिर कंट्रोल सी दबाएंगे। तो सेल का जो भी कंटेंट है, सेल में जो कुछ भी लिखा है, अगर आप उसको सेंटर लाइन करना चाहते हैं तो क्या करेंगे आप? फॉर्मेटिंग टूल बार से सेंटर बटन को दबाएंगे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का ए नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा, सेंटर बटन को दबाएंगे। फॉर्मेटिंग टूल बार से सेंटर बटन को दबाएंगे, ये ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। तो दोस्तों आज की क्लास बस यहीं तक। तो दोस्तों अगर आप अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बेल आइकन को दबा, बेल आइकन दबा लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे हमारे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल सकें। और दोस्तों वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों को शेयर करें। Okay, thanks for watching.